साथियों, एक महत्वपूर्ण बात है जो कि आज को मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा कि इनएक्टिव जो EPF के खाते हैं उसमें बेकार पड़े हुए हैं करीब 3930 करोड़ रुपए। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये पूरे इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने वाला हूँ। जो 3930 करोड़ रुपए बेकार पड़े हुए हैं, जिसका कोई यूज़ नहीं हो रहा है इनएक्टिव खातों में, इसको सरकार कहीं और यूज़ कर सकती है, ऐसा मेरा मानना है। खैर, अपनी बातें मैं वीडियो के आखिरी में रखूँगा, लेकिन सबसे पहले हम इस आर्टिकल को समझ लेते हैं। सरकार ने संसद में संसद को बताया कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी भविष्य निधि EPF में निष्क्रिय खातों में करीब 3930.85 करोड़ रुपए जमा है। श्रम एवं रोजगार मंत्री भूपेंद्र यादव ने सुशील कुमार मोदी के एक सवाल में लिखित जवाब में यह जानकारी दी है। उन्होंने कर्मचारी भविष्य निधि में बिना दावे वाली कोई जमा राशि नहीं है। कर्मचारी भविष्य निधि योजना उन्नीस सौ बानवे के अनुसार कुछ खातों में निष्क्रिय खातों के रूप में वर्गीकृत किया गया है। यादव ने कहा कि ऐसे सभी निष्क्रिय खातों को निश्चित रूप से रूप से दावेदार हैं। 31 मार्च 2021 को की स्थिति के अनुसार ऐसे निष्क्रिय खातों में कुल जमा धनराशि तीन हज़ार नौ सौ तीस दशमलव आठ पाँच करोड़ रुपए हैं। अठारह लाख से अधिक रजिस्टर्ड कंपनियां, उन्होंने बताया कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन से अलग अलग श्रेणियों में रजिस्टर्ड कंपनियों की कुल संख्या करीब अट्ठारह हज़ार छः सौ बासठ, अठारह लाख छः सौ छः हज़ार, अठारह लाख बासठ हज़ार एक सौ अट्ठाईस हैं। इसके साथ ही उन्होंने बताया कि एक अक्टूबर 2020 के बाद इन प्रतिष्ठानों द्वारा करीब एक करोड़ चौवालीस लाख बयासी हज़ार तीन सौ उनसठ नए कर्मचारियों की भर्ती की गई है। उन्होंने बताया कि पंजीकृत प्रतिष्ठानों सबसे ज़्यादा संख्या दो लाख सत्तानवे हज़ार छः सौ चौरासी महाराष्ट्र में है, जबकि दिल्ली में एक लाख चौदह हज़ार एक सौ इक्यावन, गुजरात में एक लाख सैंतीस हज़ार छः सौ छियासी, तमिलनाडु में एक लाख सड़सठ हज़ार तीन सौ नब्बे और उत्तर प्रदेश में एक लाख सैंतालीस हज़ार सात सौ नब्बे प्रतिष्ठान EPFO से पंजीकृत हैं। अगर आप नौकरी करते हैं और आप कंपनी EPFO एक्ट के तहत रजिस्टर्ड है तो आपकी सैलरी से हर महीने प्रोविडेंट फंड में जमा होता है। यहाँ पर काफ़ी महत्वपूर्ण बात है ये जो कि आप देख रहे हैं। इसमें इनएक्टिव है लेकिन इसके दावेदार स्पष्ट रूप से कहा गया कि इन सभी पैसों के भी दावेदार हैं। तो कहीं ना कहीं जो है इस जो इनएक्टिव है, जो एक निश्चित समय अवधि के बाद जिन खातों से कोई भी लेन देन नहीं हो रहा है, अगर 20-30 सालों से वो निष्क्रिय पड़े हुए हैं तो उसका उपयोग किसी और फंड के रूप में किया जाना चाहिए, ऐसा कोई प्रावधान अवश्य होना चाहिए।
खैर, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण आर्टिकल था जो कि मैंने आपके साथ साझा किया है। दोस्तों आशा करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। आप अपने राय जो भी होंगे वो comment में ज़रूर बताइएगा और मैं चाहूँगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक तो इसको शेयर करिएगा। साथ ही साथ मैं आपसे एक और रिक्वेस्ट करूँगा, अभी तक आपने इस महत्वपूर्ण और अति महत्वपूर्ण चैनल को subscribe नहीं किया तुरंत subscribe कर लीजिएगा ताकि भविष्य का कोई भी अपडेट आपसे मिस ना होने पाए। फिर मुलाकात होगी अगले वीडियो में। धन्यवाद।